नमस्कार मैं आपका टॉप रिपोर्टर में स्वागत करता हूँ इस वीडियो में मेरे पास आप सभी स्टुडेंट के लिए कुछ इंपोर्टेंट न्यूज है NEET 2019 के रिगारिंग NTA के ऑफिसल वेज़साइट पर एक नया नोडिफिकेशन आया है तो ntaneet.nic.inc.official website पर जाएए वहाँ पर News and Events में आपको नया नोडिफिकेशन मिल जागा यहाँ पर हम देख लेते हैं क्या detail दीवी है Notice में लिखा है It is brought to the notice of the candidate of NEET 2019 that the facility for correction in the particular in the online application form will be once again operational तो आपको online application form में अगर आपको कोई correction करना है तो आप वह correction अप कर पाएंगे From 27 May 2019 to 31 May 2019 तो अभी आपके पास 3-4 दिन का समय है Up to 5 PM जो भी आप correction करना चाहते हैं वह अब आप ntaneet.nic.in में जाका login करके वहाँ आप उन में correction कर पाएंगे ध्यान रहे कि last date एक बार देख लेते हैं Last date जो है 31 May 2019 up to 5 PM 5 PM के बाद कोई correction नहीं होगा अब correction is allowed in the following fields तो यहाँ पर जो लिखा है उसमें आप correction कर पाएंगे Father's name, Mother's name, Date of birth, Gender, Category ध्यान रखिएंगे सिर्फ यह 5 फिल्ड पर correction होगा और एक important चीज यह भी है कि यह correction one time facility है एक बार ही correction होगा फिर वापस आपको nt.a की तरफ से कोई chance नहीं मिलने वाला तो आप जो भी correction करना है आप nt.a का official website पर जाएए वहाँ पर जो भी correction है आप correction कर लीजिए तो इतना सा information मुझे आपके साथ share करना था यह वीडियो हम यही समख करते है अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो और ऐसे वीडियो और देखना चाते हो तो नीचे जो like का button है जो subscribe के button है उन्हें दबाना मत भुलिए धन्यवाद